अध्याय चार, श्लोक पाँच, भगवत गीता। श्री भगवानुवाच, बहूनि मे व्यतीतानि जन्मानि तव च अर्जुन, तान्यहं वेद सर्वाणि, न त्वं वेत्त परन्तप। अनुवाद। हे परंतप अर्जुन, मेरे तथा तेरे बहुत से जन्म हो चुके हैं, उन सबको मैं जानता हूँ, पर तू नहीं जानता है। व्याख्या। श्री कृष्ण इस श्लोक में अर्जुन को परंतप कहकर संबोधित कर रहे थे, जिसका अर्थ होता है शत्रुओं का विनाश करने वाला। उनका तात्पर्य था कि अर्जुन, तुम एक शूरवीर योद्धा हो, जिसने अपने इतने सारे शक्तिशाली शत्रुओं को मार डाला था। तो मन में पनप रहे इस संदेह रूपी शत्रु के सामने समर्पण मत करो। जो आध्यात्मिक योग ज्ञान का अस्त्र मैं तुम्हें देने जा रहा हूँ, उसका प्रयोग कर संदेह नामक शत्रु का वध कर ज्ञान में स्थित हो जाओ। मनुष्य मानते हैं कि यदि उन्हें किसी विषय में ज्ञान नहीं है तो वह अस्तित्व में ही नहीं है, परंतु ऐसा निष्कर्ष निकालना बहुत बचकाना होता है, क्योंकि ऐसा बहुत कुछ होता है जो मनुष्य नहीं जानते हैं, पर वह अस्तित्व में होता है। तो इस श्लोक में योगेश्वर श्री कृष्ण कह रहे थे कि हे अर्जुन, जो तुझे ज्ञात नहीं है वह मुझे ज्ञात है। मेरे तथा तेरे और भी कई जन्म हो चुके हैं, तो मैं अपने इन जन्मों की बात नहीं कर रहा हूँ। सत्य को प्रमाण की आवश्यकता नहीं पड़ती है, इसलिए श्री कृष्ण केवल एक सीधा सरल वक्तव्य दे रहे थे कि अतीत में उनके तथा अर्जुन के कई जन्म हो चुके थे, किंतु अपने भौतिक शरीर को ही अपनी पहचान मानने के कारण उसे इन जन्मों का स्मरण नहीं था। अपने अनेक जन्मों की कहानी गौतम बुद्ध ने भी बताई, जिन्हें जातक कथाओं के रूप में पिरोया गया है।